नमस्कार, news twenty four देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ डॉक्टर मीना शर्मा। राजस्थान की लोकसभाओं का हाल हम वरिष्ठ मेहमानों के साथ आपके साथ साझा करते हैं और आपके लोकसभा क्षेत्र की ज्यादा से ज्यादा जानकारी आप तक पहुंचाने और आपसे लेने का ये माध्यम बनाया है हमने news twenty four के इस कार्यक्रम में। आज हम बात करने जा रहे हैं भरतपुर लोकसभा सीट की। भरतपुर लोकसभा अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित सीट है। यहाँ पर सात बार कांग्रेस और छह बार अब तक बीजेपी ने चुनाव जीते हैं। इस बार मुकाबला जो है वो दिलचस्प बना दिया गया है बीएसपी की तरफ से, क्योंकि कैंडिडेट बीएसपी ने भी मैदान में उतार दिया है। इसका मतलब क्या है? भरतपुर से आते हैं राजस्थान के मुख्यमंत्री bhajan lal sharma और उनके इलाके में उनकी एक कड़ी परीक्षा। बीएसपी इस परीक्षा में उनके लिए कितनी मददगार साबित होगी और इस चुनाव में जो संजना जाटव के नाम पर महिला और बहुत कम उम्र में बहुत ऊर्जा दिखा रही हैं, राम स्वरूप कोली को मौजूदा सांसद का टिकट काटकर बीजेपी ने टिकट दिया है। रंजिता कोली काफी विवादों में रही और लोग उनसे खुश नहीं थे, जो इस वक्त बीजेपी की सांसद हैं। तो किस तरह से इस चुनाव के आने वाले दिनों में समीकरण बनेंगे, हम समझ रहे हैं हमारे खास मेहमानों के साथ अगले एक घंटे में। भीमराज जी कांग्रेस पार्टी के प्रवक्ता, शैलेश कौशिक जी बीजेपी से, गोविंद चतुर्वेदी जी वरिष्ठ पत्रकार, गुलाब बत्रा जी वरिष्ठ पत्रकार, ऋषभ शर्मा जी सामाजिक कार्यकर्ता हमने दौसा से हमारे साथ जुड़े हैं और विनय जोशी जी वरिष्ठ पत्रकार भी दौसा से हमारे साथ जुड़ रहे हैं। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो शुरुआत भीमराज जाखड़ जी, राकेश जी जुड़ गए तो राकेश जी से करते हैं, भरतपुर चलते हैं। राकेश जी, इस वक्त लोकसभा की स्थिति क्या बता रही है?
हाँ जी,
बीजेपी कांग्रेस दोनों के लोग तो बैठे हैं, बीएसपी का कैंडिडेट भी इस बार मैदान में है, जो कि कोई नई बात नहीं है। इस इलाके में विधानसभा हो चाहे लोकसभा हो, बीएसपी ने अपनी जगह कहीं ना कहीं बनाई है। तो अभी समीकरण क्या बता रहे राकेश वशिष्ठ जी?
देखिए मीना जी, जो भरतपुर में भाजपा की राजनीति जो मजबूत करने में यहाँ के राज परिवार का बहुत बड़ा हाथ रहा है। नाइनटीन नाइन्टी वन से जितने भी चुनाव हुए हैं उनमें केवल दो बार कांग्रेस प्रत्याशी यहाँ से चुनाव जीते हैं। नाइनटीन नाइंटी एट में कुंवर नटवर सिंह जी और दो हज़ार नौ में रतन सिंह जी। दोनों के चुनाव जीतने के कारण कई थे और जिसके कारण भाजपा को यहाँ थोड़ी मात खानी पड़ी, लेकिन पिछले कई वर्षों के दौरान यहाँ भाजपा काफ़ी मजबूत स्थिति में रही है। अब हालत यह है कि बसपा की क्या स्थिति रहेगी यहाँ।
कांग्रेस के सामने सबसे बड़ी समस्या यहाँ उम्मीदवार के चयन को लेकर थी। उम्मीदवार के लिए जब भाजपा ने सबसे पहले रामस्वरूप कोहली को उन्होंने अपना घोषित कर दिया उम्मीदवार। रामस्वरूप कोहली भाजपा के कर्मठ और कार्यकर्ता, बल्कि सक्रिय कार्यकर्ता रहे हैं। दो हज़ार तीन के चुनाव में वो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट भी रहे हैं, चुनाव जीते हैं। लेकिन उनका टिकट काटने के बावजूद वो कभी भी भाजपा के प्रति उन्होंने निराशा का भाव व्यक्त नहीं किया और भाजपा के कर्मठ कार्यकर्ता के रूप में लगातार उसी में बने रहे और काम करते रहे। भरतपुर लोकसभा क्षेत्र में बसपा बहुत बड़ा गढ़ रहा है, पर पर्टिकुलर कुछ जाति कम्युनिटी का। यहाँ जाटव जाति की जो कम्युनिटी है उसमें बसपा काफी पैठ रखती है, करती रही है। लेकिन पिछला जो चुनाव हुआ विधानसभा का, इसमें वो सारी जो फहमी थी, जो उनका हम लोगों का आकलन सारा फेल हो गया। भरतपुर और नदबई दो विधानसभा क्षेत्र एक ऐसे थे जब बसपा ने बड़े मजबूत उम्मीदवार यहाँ उतारे थे। भरतपुर विधानसभा क्षेत्र में गिरीश चौधरी जो आपके नगर निगम के डिप्टी मेयर हैं, अब बीजेपी में आ गए, इनको उतारा था। और नदबई में मिस्टर तौली <clears throat> जिनको उतारा था, पहले भी चुनाव लड़ चुके हैं वो एक बार, और हैं तो वो भी संघ भाजपा पृष्ठभूमि के, लेकिन बसपा का टिकट लेके आ गए थे। लेकिन उसमें जो चुनाव नतीजे आए वो बड़े आश्चर्यजनक थे। इन दोनों उम्मीदवारों को वोट के नाम पर जो उम्मीद थी उससे काफी कम वोट मिले और यहाँ के चुनाव नतीजों को वो ज्यादा प्रभावित नहीं कर पाए। और ये जो जाटव वोटर है, जो उनका वोट बैंक है, वो सारा आपके कांग्रेस के पक्ष में गया, कांग्रेस प्रत्याशी के लिए, क्योंकि उसके कारण ये थे कि वो दोनों जगह ऐसी स्थिति थी जहां जो बीजेपी का उम्मीदवार था उसको जाटव प्रतिनिधि, जाटव जो जाति का वोटर है वो वोट डालना पसंद नहीं करता था, और ऐसा ना हो कि बीजेपी का उम्मीदवार ना चुनाव जीत जाए, इसलिए उन्होंने सारी वोट शिफ्ट हो गई, सारा ही हो गया। जो भरतपुर का चुनाव होता है मीना जी, यहाँ भाजपा की जो स्ट्रेटेजी शुरू से ही रही है, खासतौर से आपके पिछले दो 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 ढाई दशक से, कि ये आमतौर पर कुल गैर जाटव कैंडिडेट को मैदान में उतारती है। यहाँ जो भरतपुर जिले की स्थिति है, दो उन्नीस सौ बाईस उन्नीस सौ बयासी और उन्नीस सौ बानवे दो घटनाएं ऐसी हुई जहाँ यहाँ का जो प्रमुख जाट वोटर है, जो जो प्रमुख सबसे ज्यादा वोटर है वो जाट कम्युनिटी का है, और जो जाटव वोटर है इनके बीच काफी दरार पैदा हो गई। उन उन्नीस सौ बयासी में यहाँ पटपरा कांड हुआ, उन्नीस सौ बानवे में आपने सुना होगा कुमेर कांड हुआ जिसमें कई लोगों की मौत हुई, और उसका सारा सारा खामियाजा, सारा जो प्रताड़ित होने का काम बाद में हुआ वो जाट समाज के लोगों को हुआ। यहाँ उस समय नाइनटीन नाइंटी टू में आ, आपके जो बिशन सिंह जी को भी जाट समुदाय की ओर से ये कोशिश की गई कि उनको भी आक्षेप लगाया जाए कि उन्होंने इस इस घटना को अंजाम देने में अपना सक्रिय रोल अदा किया। कुंवर अरुण सिंह जी जो राज परिवार के थे वो तो उन्नीस सौ बयासी के उसमें सक्रिय रूप से आगे थे, लेकिन उन्नीस सौ बानवे के कुमेर कांड में भी उनको आगे उनको उनको प्रताड़ित करने का काम किया गया। तो इस, इस इन घटनाओं को भूले नहीं है। तो भाजपा की शुरू से स्ट्रेटेजी रही है कि वो गैर जाटा जाटव के रूप के रूप में जो कोली समुदाय का उम्मीदवार है उसको चुनाव लड़ाती है यहाँ पे, और वो उनका वो टारगेट बिल्कुल सही पटाने पर बैठता है। जो खासतौर से जाट हैं, सवर्ण जाति के जो लोग हैं, उनका अधिकांश वोट जो है वो इस कम्युनिटी को उसको जाता है। उसमें ये मायने कोई नहीं रखता कि वो उसके उस उम्मीदवार की क्या योग्यता है और क्या योग्यता नहीं है। वोट एक तरफा वोट होता है। पिछला चुनाव रंजीता कोहली चुनाव जीती, आपके उनके मुकाबले अभिजीत जाटव थे, बड़े पढ़े लिखे थे, रिटायर्ड I R S थे, बड़े होकर आए थे, लेकिन रंजीता कोहली तीन लाख अट्ठारह हजार वोटों से चुनाव जीती।
हम्म।
उससे पहले बहादुर सिंह कोहली प्रत्याशी थे, उनके सामने डॉक्टर सुरेश यादव थे जिनको कांग्रेस ने चुनाव लड़ाया था, उन, उनसे भी वो सवा दो लाख वोटों से चुनाव जीत गए, और केवल उसका कारण केवल यही था। एक और है यहाँ की राजनीति में कांग्रेस उम्मीदवार के लिए यहाँ के जो राज परिवार के मुखिया हैं विश्वेंद्र सिंह जी, इनका समर्थन आवश्यक है। अगर वो समर्थन नहीं करेंगे तो जो इनकी रईसी जो वोट वोट थोड़ा बहुत समर्थन मिलता है वो शायद नहीं मिल पाए। रतन सिंह जी के चुनाव जीतने का एक बड़ा सबसे कारण उनका यही था कि रतन सिंह जी को उन्होंने फुल सपोर्ट किया, पर विश्वेंद्र सिंह जी तभी सपोर्ट करते हैं जब उनको खुद का लाभ हानि उनको दिखता है।
जी।
अगर उनको लाभ चाहे राजनीतिक हो चाहे अन्य कोई कारण हो उसमें दिखता है तो वो उसमें करने का लाभ करते हैं।
जी। जी।
और आपको शायद ध्यान हो, मैं आपको ध्यान दिला दूं, रतन सिंह जी के लिए उन्होंने काफी प्रयास किया था, और इसकी एवज में इनके पास जो स, आपका दिल्ली में जो बंगला था सरकारी, वो खाली नहीं किया, रतन सिंह जी के नाम अलॉट करा करके वही इसमें रहते थे, और इसको लेकर के काफी विवाद हुआ।
हम्म।
और बाद में रतन सिंह जी को जो दो दो, दो हजार उन्नीस का जो टिकट था वो नहीं मिला, वो उसको दो हजार सोलह दो हजार चौदह के चुनाव टिकट टिकट नहीं मिला, और ये सारे और इसका राजनीति से।
जी।
अब हालत ये है कि विश्वेंद्र सिंह जी की स्थिति थोड़ी गड़बड़ है, वो पारिवारिक कारणों से परेशान है और वो सक्रिय रूप से नहीं, अभी भी इस उम्मीदवार की घोषणा के बाद भी नामांकन पत्र भराने जरूर गए तो लेकिन उसके बाद उनकी ऐसी सक्रियता नहीं दिख रही जिससे कि लगे लगे कि वो उनके वो अपने पार्टी के उम्मीदवार को जिताने के लिए तन मन धन से प्राण कर, कोशिश करेंगे और जाए, जाएंगे।
हम्म। जी।
और, और
तो एक, एक, एक तरफ तो एक तरफ तो विश्वेंद्र सिंह जी की स्थिति खुद की पारिवारिक और उनके जो झंझट बेटे के साथ और पत्नी के साथ चल रहे हैं, उसके बाद भी कांग्रेस पार्टी में उनका और भरतपुर के लोकसभा क्षेत्र में जनता में उनका प्रभाव है। कांग्रेस पार्टी को उनको साथ लेकर चलना है। भीमराज जाखड़ जी, कांग्रेस पार्टी के कितने साथ हैं विश्वेंद्र सिंह? क्योंकि जो राकेश वशिष्ठ जी बता रहे हैं कि वो एक बार सिर्फ नॉमिनेशन में गए, उसके बाद सक्रियता उनकी जितनी होनी चाहिए उतनी नहीं है। आपको जरूरत नहीं है उनकी सक्रियता की? आपको लगता है कि बिना उनके भी काम चल जाएगा? संजना जाटव बड़ी मतलब बड़ी बहुत ही जैसे एकदम फ्रेश चेहरा है, बड़ा रिफ्रेशिंग है, अच्छा लगता है राजनीति में जब कोई ऐसा चेहरा आता है। राजनीतिक काबिलियत की बात यहाँ पर राकेश वशिष्ठ जी ने एकदम अलग कर दी है कि राजनीतिक काबिलियत जनता जो है उनके लिए ज्यादा मायने नहीं रखती है। कम से कम भरतपुर लोकसभा क्षेत्र के चुनावी परिणाम पिछले इस बात की गवाही देते हैं।
देखिए मीना जी, विश्वेंद्र सिंह जी हमारे सीनियर लीडर हैं और हमारे लिए बड़े इंपॉर्टेंट लीडर भी हैं। ऐसा नहीं है कि वो हमारे लिए मायने नहीं रखते, ऐसा कुछ नहीं है। अब चुनाव के अंदर उनके आपको सक्रियता, अभी चुनाव के टाइम पड़ा है, आपको सक्रियता दिन प्रतिदिन उनको देखने पड़ेगी और भरतपुर की जो दसों विधानसभा है उनमें सब जगह उनको देखने पड़ेगी। हालांकि वहाँ हमारी सीटें नहीं है, भरतपुर लोकसभा के अंदर कांग्रेस जीत नहीं पाई है विधानसभा चुनाव में, ये बिल्कुल सही है। बट अब हम जी जान से कोशिश करेंगे, हमारे फ्रेश चेहरा है और हमारी विचारधारा के हिसाब से हम चुनाव लड़ना चाह रहे हैं। और वहाँ हमारे लिए सरसों ऑयल मिल का भी एक बहुत बड़ा मुद्दा है, क्योंकि एक सौ पच्चीस ऑयल मिल सरसों मिल वही थी और वहाँ से सौ तो बंद हो गई है, बाकी बंद होने की कगार पे है, क्योंकि पचास परसेंट प्रोडक्शन वहाँ होता है। और तीसरा किसान आंदोलन और नरेगा मजदूरों का जो इश्यू है उसको लेके भी हम चुनाव लड़ने जा रहे हैं। और भरतपुर के अंदर आपको मैं बताता हूँ, जाट समुदाय कांग्रेस के साथ आज के दिन, और जाट समुदाय जिस तरफ घूमता है, जहां तक नब्बे नब्बे परसेंट चांस होते हैं कि जो लोकसभा सीट होती है वो जीतने के चांसेस होते हैं। और मुझे भी पूरी उम्मीद है कि हम भरतपुर लोकसभा सीट का चुनाव जीतेंगे।
जी, भरतपुर लोकसभा सीट का चुनाव अगर जीत लेंगे तो राज्य के मुख्यमंत्री की प्रतिष्ठा और उनकी साख पर क्या असर पड़ेगा?
जी मैडम।
शैलेश कौशिक जी, कांग्रेस का दावा है कि जाट उनके साथ है, भरतपुर लोकसभा सीट वो जीत रहे हैं। बी एस पी की जहां तक बात राकेश वशिष्ठ जी ने कही, बी एस पी के कुछ लोग तो पहले ही आपके साथ आ गए। बी एस पी के कैंडिडेट के खड़े होने से आपको कितना फायदा आप देख रहे हैं, और भरतपुर की स्थिति इस वक्त बी जे पी के लिए कैसी नजर आ रही है आपको?
देखिए, भरतपुर तो बी जे पी का शुरू से गढ़ रहा है। जैसे कि राकेश वशिष्ठ जी ने बताया कि पिछले लगातार सात चुनावों में से छह चुनाव लोकसभा के हम जीते हैं और बहुत बड़े मार्जिन के साथ जीते हैं।
तो निश्चित रूप से भरतपुर में बीजेपी की जीत तो सुनिश्चित है। और इस बार भरतपुर की आम जन के लिए, भरतपुर के बीजेपी के कार्यकर्ताओं के लिए, भरतपुर के व्यापारियों के लिए, भरतपुर के किसानों के लिए एक सबसे सबसे महत्वपूर्ण विषय यह है कि भरतपुर का लाल, भरतपुर का मूल निवासी, भरतपुर से राजनीति शुरू करने वाले हम सबके बीच के एक कार्यकर्ता भरत राजस्थान के सीएम है। तो भरतपुर तो इन चुनावों में राजनीतिक बंधनों से मुक्त हो चुका है। तमाम राजनीतिक दलों के लोग प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से bhajan lal sharma के हाथ मजबूत करना चाहते हैं, वो लोग अपना समर्थन दे रहे हैं। और जिन जिस तरीके से ये जो कांग्रेस की एक आदत है कि राजनीति जात जाट राजनीति और जात राजनीति, ऐसा नहीं है। भरतपुर में सर्व समाज निश्चित रूप से bhajan lal sharma के साथ है। और हम कह सकते हैं कि पिछली बार जो हम लगभग सवा तीन लाख की वोट जीते थे, अब पांच लाख से अधिक की वोट से जीतकर ये सीट, कमल के फूल की ये सीट bhajan lal sharma जी को देंगे। अभी मेरे मित्र कांग्रेस के बता रहे थे, शायद मुझे आपका थोड़ा आवाज का डिस्टर्बेंस था, बता रहे थे कि भरतपुर की दस विधानसभा, अभी शायद इनका क्लियर नहीं, भरतपुर में आठ विधानसभा है लोकसभा क्षेत्र। अभी ये क्या है, कांग्रेस कांग्रेस के संग कांग्रेस के संग कांग्रेस के संग
जी जी जी, आठ विधानसभा में भी एक अलवर से एक अलवर से आती है और सात भरतपुर
दस
कांग्रेस के संग समस्या
है।
हो जाती है।
कांग्रेस के संग समस्या ये है मीना जी के लोग कभी न तो धरातल पर मेहनत करते हैं ना कागज पर मेहनत करते हैं। इनके संग समस्या ये है, इनको कोई नहीं, कोई बात नहीं।
कोई बात कोई बात कोई बात जैसी जैसी उनकी समस्या है वैसी ही उनकी स्थिति है, इसलिए जब स्थिति आपके सामने है तो फिर ज्यादा उस बात को छोड़ देना चाहिए।
मतलब दूसरी बात, आप एक बात देखिए, आज आज
भरतपुर में आठ जी हाँ
चलिए कोई बात नहीं, अपन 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 विषय पर आते हैं। निश्चित रूप से आठ विधानसभा सीटों में से छह पर हम कायम हैं, छह पर भारतीय जनता पार्टी जीती है।
जी
एक सीट बयाना की जो ऋतु बनावत है उन्होंने हमको समर्थन दिया है, उनके पति जो पूर्व जिलाध्यक्ष रहे थे उन्होंने बीजेपी ज्वाइन कर ली है, और एक सीट आर एल डी के खाते में, कांग्रेस के नाम पर यहाँ पर जीरो है। किस स्थिति में ये चुनाव लड़ेंगे? आज जो संजना जाटव जब प्रचार के लिए घूम रही हैं, तो आप बताइए उनके साथ कांग्रेस के कौन से पूर्व प्रत्याशी, एम एल ए तो है नहीं, पूर्व एम एल ए कोई है उनके साथ, कोई वरिष्ठ कार्यकर्ता उनके साथ घूम रहा है? धरातल पर संजना जाटव को अकेले घुमाया जा रहा है और उनको निश्चित हम कह सकते हैं कि बलि का बकरा बनाया गया है। क्यों भजनलाल जाटव जैसे शीर्ष नेता यहाँ से धौलपुर करौली भागे? क्या वो भरतपुर से नहीं लड़ते थे? वो भी सीट एस सी थी तो ये भी सीट एस सी है, क्योंकि उनको मालूम था कि ये मुख्यमंत्री का गढ़ है, ये भाजपा का गढ़ है, यहाँ से जीतेगी भाजपा, बहुत बड़े मार्जिन से जीतेगी भाजपा। तो कांग्रेस के पास तो प्रत्याशी नहीं मिला भरतपुर जिले में से, आप कठूमर से प्रत्याशी क्यों लाए? भरतपुर की जनता बिल्कुल एक मत है कि पांच लाख से अधिक वोटों से जिताकर माननीय मुख्यमंत्री महोदय को उपहार में सीट देंगे कि देखिए कमल का फूल जीता है और हम सब आपके साथ हैं, आपके विकास के साथ हैं, आपके नेतृत्व के साथ हैं।
जी। तो एक तरफ तो मुख्यमंत्री की पूरी ताकत है, मुख्यमंत्री का गृह जिला है, और दूसरी तरफ सामने महिला और है। महिलाओं की राजनीति में वैसे भी स्वीकृति नहीं होती है, राजनीति में जितना समय देने की जरूरत है अक्सर महिलाओं के पास उतना समय जितना पुरुष निकाल पाते हैं, रात दिन पूरा पूरा रात कैंपेन में जिस तरह से निकलते हैं। एक तो सबसे बड़ी बुनियादी समस्या ये होती है, फिर व्यवहार, वार्तालाप, लोगों से संवाद, उन सब में भी महिलाओं की बहुत सारी सीमाएं हमने पहले से ही तय कर दी हैं। बहरहाल हम उस मुद्दे में नहीं जा रहे हैं। सवाल तो ये है कि आज एक महिला भरतपुर में मुख्यमंत्री के गढ़ में कांग्रेस की तरफ से खड़ी हुई है। बलि का बकरा भले ही बनाया गया हो, लेकिन वो बड़ी सरलता से इस चुनाव में खुद को लेकर जा रही है। ये जो सरलता, और सरलता के साथ साथ कांग्रेस पार्टी का एक और इस वक्त देखने को मिल रहा है व्यवहार, वो ये कि कांग्रेस पार्टी ये बार बार कह रही है कि देखिए हम तो बड़े कमजोर हैं। गोविंद चतुर्वेदी जी, ये जो कमजोरी है, ये जो सरलता है, और ये जो कांग्रेस पार्टी के आज जिस हालात में है, उसका बहुत ईमानदारी से जनता के बीच जाकर ये कहना कि देखिए हमारे पास तो कुछ नहीं है, जनता पर कितना असर पड़ेगा इसका?
नहीं, जनता पे असर देखिए मीना जी कितना पड़ेगा ये तो चुनाव परिणाम बताएंगे हमको, लेकिन मैं भीमराज जी की बातों को, शैलेश जी की बातों को, राकेश जी और बत्रा जी, ये तो दोनों तो दाई माई हैं भरतपुर के, इसलिए इनके बारे में तो सारी बातें आ गई इनके में, पर सब चीज़ों को जोड़ के देखें ना तो आज जो परिस्थिति है उसमें ये तो बिल्कुल कुछ बातें शैलेश जी ठीक कह रहे हैं, कुछ बातें भीमराज जी ठीक कह रहे हैं पार्टी प्रवक्ताओं के तौर पर। जहाँ तक संजना की जी की बात है, अब मान लो वो अभी बहुत नैरो मार्जिन से आ रही थी कठूमर, लेकिन ये सही है शैलेश जी का कहना कि भाई कठूमर से आप कैंडिडेट को लेके आए, भरतपुर के कैंडिडेट को दे सकते थे। लेकिन अब जहां हम वैश्वीकरण की बात कर रहे हैं वहां ये बातें इरिलेवेंट हो जाती हैं। अब अंदर बाहर की कोई बात ही नहीं रहती कि बहुत ज़्यादा वोटर के दिमाग पे एक सीमा तक फर्क पड़ता है, मैं मना नहीं करता, लेकिन राजस्थान से ही हम बात करें, bharatpur seat की बात करें तो पायलट साहब भरत यू पी से आए थे, पहला चुनाव वो यहीं से जीते, और इसके अलावा भी राजस्थान से कितने ही लोग, मतलब राजस्थान में बाहर के लोग आके जीते। अगर आप सब लोगों को ध्यान होगा, राकेश जी और बत्रा जी को तो बिल्कुल होगा कि भैरू सिंह जी ने जिस समय बूटा सिंह वहाँ से आके जीते थे, राजेश पायलट जी यहाँ से जीते और एक दो लोग जीते, तो भैरू सिंह जी ने कहा कि राजस्थान को बाहरी लोगों की चरागाह नहीं बनने दूंगा, ये कहा था उन्होंने।
हम्म।
बलराम जाखड़, चौधरी देवीलाल।
बलराम जाखड़, चौधरी देवीलाल, ये सब लोग आके जीते। लेकिन वही भैरव सिंह शेखावत थे जिन्होंने चौधरी देवीलाल को और जनता दल के सारे लोगों को साथ लेकर के और मतलब चरागाह क्या गेट ही खोल दिया था एक तरह से मान लो। अगर हम तो मैं उसके खिलाफ खिलाफ नहीं हूँ, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि बाहर के लोग अंदर के लोग, मैं उस बहस में पड़ता ही नहीं, क्योंकि आज का अब जमाना ऐसा आ गया कि इसमें दुनिया बहुत छोटी हो गई और हम लोगों को खासतौर पे नए जो लोग हैं, शैलेश जी, भीमराज जी, ये तो बिल्कुल अब नई जनरेशन आ गई, तो इनको उन चीज़ों में पढ़ने के बजाय, लेकिन ये ठीक है कि उनकी कितनी अपील होगी ये भी देखने की बात है।
हम्म।
ये सही है कि अभी वहाँ आठ जो सीटें हैं, आठ में से दो, एक ऋतु बानावत के पास है और एक दूसरी निर्दलीय जो सॉरी आर एल डी के सुभाष गर्ग हैं उनके पास
सुभाष गर्ग।
सुभाष
सुभाष गर्ग
है,
गर्ग।
जी के पास। हाँ जी।
बीजेपी के पास है सुभाष गर्ग। लेकिन कई सीटों का मार्जिन बहुत कम था विधानसभा चुनाव में अगर आप देखें तो।
अब वो कागज की गणित है, उस कागज की गणित को और जो आप कह रही हैं संजना जी की अपील की गणित को कि एक फ्रेश चेहरा है, सही में है, और संसाधन कांग्रेस के पास कितने हैं नहीं है, इस पे अभी बहस करने से फायदा नहीं। आज शायद कोर्ट ने कुछ किया है, जो खाते फ्रीज व्रीज का मामला था उसको आज के चुनाव तक जून तक नहीं करेंगे, ऐसी कुछ छूट भी दी है। तो साधन संसाधन ये तो सब चलते हैं, लेकिन बेसिक ये है कि आप वोटर को कितना पकड़ पा रहे हैं, वोटर के दिल दिमाग तक कितना जा पा रहे हैं, और उस वोटर के दिल दिमाग तक जाने में बहुत लोग काम करते हैं। जैसे शैलेश जी ने कहा कि भाई कितने लोग उनके साथ लगे हुए हैं, भीमराज जी कह रहे हैं कि हमारे सारे लोग साथ लग जाएंगे। तो अब आने वाला ये समय बताएगा, लेकिन कैंडिडेचर अच्छी है, इस बात से कोई इनकार नहीं कर सकता। नई कैंडिडेट है और नए कैंडिडेटों को महिला कैंडिडेट के नाते से अगर हम देखें तो वहाँ से तीन लोग पहले एम पी रही हुई हैं, शायद राकेश जी मुझे सही, सही करेंगे, बत्रा जी अगर मैं गलत हूँ तो दिव्या जी रही पहले,
दो दो दिव्या जी और कृष्ण कौर दीपा,
रं, रंजीता भी
कृष्ण कौर दीपा,
और दो, हाँ हाँ दो, दोनों ही बीजेपी के रहे।
रही ना अभी, रंजीता भी रही ना,
रंजीता रंजीता।
हाँ रंजीता, सॉरी, हाँ रंजीता, यस, हाँ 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 हाँ, और तीनों ही बीजेपी के रहे।
तो तीन हो गई ना, तीन हो गई, तो ये चौथा, तीनों बीजेपी की, हाँ तीनों
हाँ
दिव्या सिंह।
तीन बीजेपी की महिलाओं के सामने अब चौथी कैंडिडेट संजीता कोहली के नाम पर, संजीता जाटव।
बीजेपी की मान लीजिए आप, तो ये चौथी बार जीतने के लिए एक अब वो बी एस पी की भी खड़ी हुई है, इंजीनियर जो भी हैं, लेकिन निश्चित तौर पे वो तो वोट काटने से ज्यादा नहीं होगा। और वो वोट काटने का मकसद सीधे सीधे ये है कि जाटव वोटों को, बाकी कैलकुलेशन जितनी राकेश जी ने बताई है मैं उसको रिपीट नहीं करना चाहता, वो कैलकुलेशन अपनी जगह है सारी।
काटने के लिए
अब ये देखने की बात है, जाट अभी अगर आपको ध्यान हो दो दिन पहले गुर्जर सम्मेलन जयपुर में मुख्यमंत्री जी ने किया और ये उन्होंने कहा जो अखबारों में हमने पढ़ा कि भाई मेरे से ज़्यादा गुर्जरों के दुख दर्द को कोई नहीं जानता। अब गुर्जरों का दुख दर्द कितने सालों से चल रहा है, कौन किस समय कहाँ था, मैं उस बहस में नहीं पड़ना चाहता, लेकिन वो दुख दर्द तो बहुत ही था। सारे हुए किरोड़ी सिंह बैंसला कैसे लड़ रहे थे और सारी चीज़ें क्या हो रही थी, लेकिन और लोकल इशू भी मान लीजिए अब शैलेश जी मंत्री बनने के लिए बिल्कुल तैयारी में थे, दिगंबर सिंह जी के बेटे, इधर जवाहर सिंह जी को भी जो विभाग मिलने थे वो उतने दमदार शायद नहीं मिले, रिप्रेजेंटेशन भी उतना बढ़िया जितना भरतपुर उम्मीद कर रहा होगा कि अगर आठ में से छह और एक तरह से सात सीटें दी, ऋतु बानावत को भी आप बीजेपी मानिए, तो वो सात सीट देने के बाद तो कुल मिलाकर के अब यह है कि अपील उनकी कितनी कारगर होती है, संसाधन कितने जुटते हैं। यूपी का पड़ोसी जिला है भरतपुर, संसदीय क्षेत्र पूरा ही, कठूमर को छोड़ दो तो बाकी सातों सीटें, तो यूपी की हवा का असर भी वहां होगा। अब इनसे लड़ने में कौन कितना कारगर होता है देखते हैं, आगे पता चलेगा।
जी, तो जो आगे जैसे जैसे चुनाव बढ़ रहा है वैसे वैसे हर दिन और रोमांचक मुकाबला होगा। लेकिन गुलाब बत्रा जी, भरतपुर में पूरा गेम वन साइडेड नजर आ रहा है आपको?
देखिए, राजस्थान के एकीकरण के बाद एक भरतपुर राजघराना और एक जोधपुर रियासत, ये शुरू से पहले प्रथम आप उन्नीस सौ बावन से चुनावी राजनीति में कूद पड़े थे। ये बात अलग है कि जोधपुर रियासत में महाराजा हनुमंत सिंह के विमान दुर्घटना के बाद जोधपुर रियासत राज परिवार जो है वो चुनावी राजनीति से अलग थलग सा हो गया। ये ठीक है कि बाद में उनके परिवार से कुछ लोग चुनाव मैदान में आए, लेकिन भरतपुर रियासत से भरतपुर जो राज परिवार तो पूर्व राज परिवार वो लगातार और अब तक इस चुनाव का, जैसे शुरू में राकेश ने भी कहा कि भरतपुर राज परिवार का ये दबदबा रहा है कि अब तक जो भरतपुर राज परिवार के लोग दस चुनाव लड़ चुके हैं, उनमें उनमें सात में उनको और विजय मिली है। और ये एक अजीब रिश्तों की अगर बात करें तो यहाँ बाप बेटा भी चुनाव जीते हैं, भाई भाई भी चुनाव जीते हैं, ससुर पुत्रवधू भी चुनाव जीते हैं, ननद भाभी भी चुनाव जीते जीत चुके हैं। तो ये इस, इस राज परिवार का इस रूप तरह है। लेकिन दो हज़ार नौ से जो चुनाव था ये अनुसूचित जनजाति के लिए और निर्धारित हो गया है भरतपुर संसदीय क्षेत्र। लेकिन भरतपुर राज परिवार की एक विशेषता यहाँ रही है कि महाराजा ब्रजेंद्र सिंह अंतिम शासक थे इस भरतपुर रियासत के, जो रियासतों के एकीकरण हुआ था, और उनके उनके पिता महाराजा कृष्ण सिंह वो ऐसे प्रगतिशील शासक माने जाते थे जिन्होंने आंतरिक लोकतंत्र, अंतरिम सरकारें हैं उनके गठन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई और भरतपुर को एक प्रगतिशील रियासत की श्रेणी में लाके खड़ा किया था। उसका प्रभाव उनके आगे के पुत्रों को और पोत्रों को बराबर आज तक मिलता रहा। उस मान सम्मान के अधिकारी रहे ये राज परिवार और एक राजनीतिक प्रभुत्व जो है इसमें रहा। जैसे जाति समीकरण का रिपीट में मैं भी नहीं जाऊंगा, राकेश जी ने जाति समीकरण का बहुत विशद वर्णन कर दिया। दूसरी बात, भजन लाल इसी जिले के जायजन में नदबई के अटारी गांव से और पहाड़िया जी के बाद दूसरी बार मुख्यमंत्री बने हैं। लेकिन अब देखिए कि इस जायजन में व्यक्ति को भरतपुर से नहीं चुनाव लड़ा करके जो सांगानेर भारतीय जनता पार्टी के, और विशेषकर वो भी ब्राह्मण सीट मानकर उनको चुनाव लड़ाया गया, क्योंकि भाजपा को भी मालूम था कि भरतपुर की जातीय राजनीति के समीकरणों में शायद वो वहां चुनाव जीत पाए या नहीं जीत पाए, सवाल ही निशान खड़ा हुआ और इसलिए उनको यहाँ सांगानेर लगाया। लेकिन उसके बावजूद भी चूंकि गृह जिला है उनका, जिसे कहते हैं ना हाथी के पाँव में सबका पाँव, तो वो स्थिति भजन लाल जी के लिए भी है। तो भजन भरतपुर संसदीय सीट जो इस बार भरतपुर के लिए विशेषकर मुख्यमंत्री की प्रतिष्ठा के से भी जुड़ गई है सारा। दूसरी बात, जो कांग्रेस प्रत्याशी हैं संजना जाटव, उनका भी एक अजीब रिश्ता है। इस संसदीय क्षेत्र में उनका ससुराल भी है और और पीहर भी यही है। जो भाजपा के प्रत्याशी है रामस्वरूप और संजना जाटव, ये दोनों भुसावर के जन्मे हैं। तो संजना जाटव का पीहर भुसावर हो गया और कठूमर उनकी ससुराल हो गई। बहुत पढ़ी लिखी है और जैसा आप भाई गोविंद जी बता रहे थे, चार सौ वोटों से वो चुनाव पराजित हुई है विधानसभा में। वो अभी जल अलवर जिला परिषद की सदस्य भी हैं और कठूमर जो कि अलवर जिले का विधान क्षेत्र है, लेकिन जोधपुर संसदीय क्षेत्र में शामिल होता है। उस स्थिति में ये बात सही है कि संसाधनों की कमी है कांग्रेस प्रत्याशी के पास, और रामस्वरूप कोहली चूंकि एक बार दो हज़ार चार में बहरा संसदीय क्षेत्र से चुनाव जीत चुके हैं और ये बात सही है कि इतने सक्रिय वो नहीं रहे पिछले चुनावों में, लेकिन अब चूंकि उनको दोबारा मैदान में उतारा है और जैसे बताया कि जाटव और कोहली, ये वहाँ का जो समीकरण है। और तीसरी बात, बसपा बसपा विधानसभा चुनाव में विशेषकर बसपा का जो रोल रहा है पिछले अपन पांच छह चुनावों में देखें, बसपा ने अपने कैंडिडेटों को ढंग से उतारा है हर बार और के विधानसभा चुनावों में काफी सफलता मिली है बसपा को भरतपुर जिले से विशेषकर। लेकिन तो पिछले दो चुनावों को हम देखें, उसमें बसपा के जितने भी कैंडिडेट थे उन्होंने कांग्रेस को, विशेषकर अशोक गहलोत के नेतृत्व को सम्मान देते हुए उनके साथ सरकार बनाने में योगदान दिया, चाहे पिछला कार्यकाल था अशोक जी का या उससे पहले का कार्यकाल था। तो उसको बसपा को नए सिरे से यहाँ और अपनी चुनावी रणनीति अपनानी पड़ेगी। और विशेषकर जो बसपा का कैंडिडेट है वह हमेशा जाटव समुदाय से खड़ा किया जाता है। उसमें यह कि जैसे कि कांग्रेस का जो वोट बैंक है उसमें कैसे सेंध लगाई जा सके, और पूरे भरतपुर संसदीय क्षेत्र में, विधानसभा क्षेत्र में बसपा का अपना एक वोट बैंक है, लेकिन उनको सफलता कभी नहीं मिली है। ये अलबत्ता ये सही है कि विधानसभा चुनावों में बसपा को विशेष सफलता मिलती रही है, लेकिन अब नए सिरे से पिछले जो चुनाव है सारे, अब इसमें विशेष भूमिका आती है विश्वेंद्र सिंह जी की। विश्वेंद्र सिंह जी खुद और तीन बार, एक बार जनता दल से उन्नीस सौ नवासी में और बाकी दो चुनाव उन्होंने भाजपा प्रत्याशी के रूप में चुनाव जीते हैं। उनकी पत्नी दिव्या सिंह भी, बहन दीपा कृष्ण कौर दीपा, वो भी भाजपा के संसदीय क्षेत्र से चुनाव जीत चुके हैं। उस सूरत में उन, उनका समर्थन और बहुत महत्वपूर्ण मान सकते हैं, लेकिन उसके साथ साथ जो उनकी पारिवारिक जो कलह से ग्रसित हैं वो उस समय भरतपुर संसदीय क्षेत्र में वो कितनी सक्रिय भूमिका निभा पाएंगे, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। लेकिन ये बात जरूर है कि भारतीय जनता पार्टी को ये चुनाव जो है, क्योंकि संजना जो है बहुत पढ़ी लिखी है, बहुत नया चेहरा है और रामस्वरूप कोहली भी इसी क्षेत्र के हैं, ये जातीय समीकरण क्या अपना असर दिखाएंगे ये आने वाला वक्त बताएगा।
दोनों जो दोनों जो कैंडिडेट हैं, एक कोली और एक जाटव, यही सबसे बड़े वहां पर वोट बैंक है और उसके बाद जाट जाट उसके बाद
हाँ, एक, हाँ, एक, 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 एक बात और, जो बेसिक चीज है, जो बहुत बड़ी जाति है वहाँ के जाट, आपको याद याद होगा तत्कालीन प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने सीकर से जाट समुदाय को आरक्षण की घोषणा की थी।
जी आरक्षण, हाँ हाँ जी
हाँ, लेकिन उसमें उसमें भरतपुर और धौलपुर तो ये जाट रियासतें थी, इन आरक्षण सुविधा से वंचित रखा गया था और उसके लिए आज तक आंदोलन बराबर जा रहा जारी रहा है। बीच में भी नरसिंह फौजदार की अगुवाई में रेल रोको आंदोलन ये सारे हुआ, लेकिन उस समय आश्वासन दिया गया था कि इसको हम केंद्र सरकार को, मुख्यमंत्री ने आश्वासन दिया था कि केंद्र सरकार से हम लिखित में इसकी कार्रवाई करेंगे, लेकिन अभी तक जाट समुदाय में विशेषकर असंतोष है। तो इस जाट समुदाय को किस तरह से प्रभावित कर पाएंगे ये आगे का वक्त बताएगा।
जी जी।
मैं बत्रा जी की बात का एक एक संशोधन करना चाहता
तो जो दो इम्पोर्टेंट बात है राकेश जी, मैं आपको जी राकेश जी को
हूँ, एक एक बात का संशोधन करना चाहता हूँ कि जाटों के आरक्षण वाली बात जो कही है ना, एक बार केंद्र सरकार दे चुकी है इनको, लेकिन वो सुप्रीम कोर्ट से वो खारिज हो चुका है, उसमें टेक्निकल दिक्कत ही आ रही है सारी। और ये ये जो आंदोलन जो चल रहा है अभी इतना ज्यादा प्रभावी हो नहीं रहा है यहाँ पर भरतपुर के अंदर, बस ये कहना
हम्म और उसकी उसकी वजह उसकी वजह क्या है प्रभावी नहीं होने की, वो भी आपसे समझेंगे। लेकिन एक बात जो राकेश वशिष्ठ जी, किसी भी लोकसभा क्षेत्र की जनता के लिए, आम आवाम के लिए उसका कैंडिडेट, उनका जनप्रतिनिधि कैसा है, ये जरूर मैटर करता है। लेकिन हमारे लोकसभा और हमारे लोकतंत्र का ये दुर्भाग्य है, माफ कीजिएगा, लेकिन ये दुर्भाग्य है कि हमारे यहाँ कैंडिडेट कौन है, उसकी काबिलियत क्या है, उसकी योग्यता क्या है, वो उसका समाज को योगदान क्या है, उसकी राजनीतिक पृष्ठभूमि क्या है, उसका विजन क्या है, इन सबसे ज्यादा राकेश जी जैसा आपने कहा, कैंडिडेट कोई भी हो, उसकी काबिलियत कोई भी हो, यहाँ बीजेपी का मजबूत गढ़ है। सवाल ये है कि महिला और युवा एक तरफ, और वहीं दूसरी तरफ पार्टी का एकदम जबरदस्त निष्ठावान कार्यकर्ता, और वो भी जो आपने कहा कि भरतपुर का मतलब कठूमर बाहर ही हो गया, ये ये भी एक बहुत बड़ी बहस का विषय दरअसल है कि अगर हमने लोकतंत्र को विधानसभा वार और लोकसभा वार क्षेत्रों में बांटा है, तो निश्चित रूप से उस क्षेत्र का ही जनप्रतिनिधि, उस क्षेत्र का ही व्यक्ति अपने इलाके की लीडरशिप को लीड करे, अपने इलाके को लीड करे, ताकि अपनी जनता के विषयों को उठाए, ये बहुत स्वाभाविक है। तो ये मुद्दा कितना बन पाएगा कि भरतपुर और कठूमर, राकेश जी?
देखिए मीना जी, आपने जो बात कही चुनाव की प्रक्रिया में जातिगत और कैंडिडेट के पढ़े लिखे होने, ज्ञानवान होने का क्या फर्क पड़ता है, क्या नहीं पड़ता है। उन्नीस सौ बावन से चुनाव शुरू हुआ और आज तक का उठा के देख करके हिंदुस्तान की राजनीति में बहुत बड़ा परिवर्तन आया है और उसका असर सब जगह है, भरतपुर की राजनीति में भी है। आपके दो, दो हज़ार चौरासी तक यह भरतपुर में कांग्रेस का बहुत बड़ा दबदबा था और भरतपुर के उसमें भी जो कांग्रेस को जमाने में भी यहाँ के राज परिवार का बहुत बड़ा योगदान था। बत्रा जी को तो मालूम है और उनको शायद नहीं मालूम होगी कि दो हज़ार सत्तावन और दो हज़ार बासठ के जो चुनाव हुए उनमें बाबू राज बहादुर जी ने यहाँ के महाराजा और विश्वेंद्र सिंह जी के पिता ब्रजेंद्र सिंह जी को साथ लेकर के चुनाव प्रचार किया था अपने भाई के खिलाफ। दो हज़ार सत्तावन के चुनाव में राजा गिरिराज शरण सिंह कैंडिडेट थे, गिरिराज शरण सिंह कैंडिडेट थे, दो हज़ार बासठ में मान सिंह कैंडिडेट थे, दो हज़ार
उन्नीस सौ छप्पन।
उन्नीस सौ
मान सिंह थे, और दोनों बड़े कम वोटों से हारे। उसके बाद सड़सठ में ब्रजेंद्र सिंह खुद जीत, जीत चुनाव जीत गए, ये वो अलग बात है। लेकिन अब स्थिति बदल गई। भरतपुर की स्थिति बदलने सबसे बड़ा कारण ये है जो जातिगत रूप से सारा बात आया। मैंने आपको पहले ही बताया कि दो हज़ार उन्नीस सौ बयासी और उन्नीस सौ बानवे की दो घटनाएं ऐसी हैं जो अभी तक लोग यहाँ नहीं भूले हैं, चाहे वो जाटव समुदाय है और चाहे यहाँ का जो जाट समुदाय है या और भी समुदाय है सारा। यहाँ की राजनीति में जो प्रमुख जो दबदबा है वो जाट समुदाय का है। यहाँ की राजनीति में दबदबा आपके गुर्जर समुदाय का है। यहाँ की यहाँ की राजनीति में जाटव वोट भी काफी प्रभावित करते हैं। अब होता क्या है, छुआछूत के जितने भी मामले आप उठा के देख लें भरतपुर जिले के अंदर, उसमें से अब पचानवे परसेंट जाटवों द्वारा इन लोगों के खिलाफ किए गए हैं। वो बड़ा बड़ा आक्रोश है, वो इनकी सामाजिक समरसता को नजदीक नहीं आने देता। अगर एक गांव में एक घटना भी घटित हो गई तो उसका प्रभाव आठ दस गांवों में इधर उधर पड़ता है कि देखो, चाहे वो सही है चाहे गलत है, ये तो एक अलग बात है, लेकिन इस तरह को जिस तरह से प्रचारित करता है दूसरा दल अपने पक्ष में या उसके खिलाफ में, उसका वो इनकी जो जातिगत कटुता है उसको समीपता, उसको समरसता नहीं आने आने देता और उसका प्रभाव हर चुनाव में होता है, चाहे वो विधानसभा का चुनाव हो चाहे वो लो, लोकसभा का चुनाव हो। यहाँ स्थिति इतनी विकट है कि शुरू से ही अब हालत ये हो गई कि पिछले दिनों से, पिछले बीस पच्चीस पच्चीस सालों से यहाँ भाजपा धीरे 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 अपना गढ़ इसको बनाती गई, भाजपा काफी मजबूत स्थिति में आ गई। कांग्रेस के पास नया कोई कैंडिडेट कार्यकर्ता ज्यादा नहीं जुड़ पा रहा, उनके उनका जो कार्यकर्ताओं की जो टीम है वो बहुत कम होती जा रही है, उधर भाजपा की टीम बढ़ती जा रही है, उनमें जोश भी है कि उनका कैंडिडेट जीतता है। आप एक भरतपुर का उदाहरण ले सकते हैं, भरतपुर विधानसभा क्षेत्र का, यहाँ से जो चुनाव आपके लोक दल का कैंडिडेट जीता। उसके कई कारण हैं, वो शैलेश जी भी अच्छी तरह समझते हैं और मैं भी अच्छी तरह समझता हूँ कि वो कोई कारण ऐसा नहीं था कि जिसके कारण सुभाष गर्ग चुनाव जीत गए हों। वो भी एक कांग्रेस के अंदरूनी पॉलिटिक्स था, पायलट वर्सेस गहलोत का झगड़ा था, जिसकी वजह से इनको लोकदल का टिकट लेकर के यहाँ उतरना पड़ा सुभाष गर्ग को, और वो
हम्म हम्म इसीलिए मंत्री भी बनाया गया उनको।
अब बना भी गया और
हाँ।
सबसे पावरफुल मंत्री रहे उन्होंने सुभाष सुभाष गर्ग जो है। भाजपा के वोटों का डिवीजन हुआ पिछले दो चुनावों में, और दो चुनावों के दौरान उन्नीस के चुनाव में और तेईस के चुनाव में चुनाव में तेईस के चुनाव में तो नहीं हुआ, लेकिन उन्नीस के चुनाव में भाजपा के वोटों का डिवीजन हुआ और सुभाष गर्ग चुनाव जीत गए। इस कारण ये जो स्थिति है ना, इसको आने में भी टाइम लगा है। जैसा आप सोच रही हैं कि इस तरह का बात हो, कैंडिडेट के आधार पर आपके वोट कास्ट होने लगे, तो फिर आप ये मानते हो सही लोकतंत्र आ ही जाएगा। आप हर हर पार्टी जो कैंडिडेट का चुनाव करती है वो भी जातिगत गणना के आधार पर करती है कि इसको किस जाति का कैसा वोट मिलेगा।
हम्म
ऐसे अगर ऐसा अगर केवल उसके आधार पर, पढ़ाई लिखाई के आधार पर या अच्छे कैंडिडेट के आधार पर होने लग जाए तो फिर सारा समस्या ही दूर हो जाए।
हम्म
तो कहने की बात अलग होती है हर पार्टी की, हर नेता की, और आपके जो नेता हैं कार्यकर्ता भी इसी हिसाब से वोट कास्ट करने जाते हैं।
हम्म
हम हम तो काफी सक्रिय रहते हैं, शैलेश जी को पता है, और इसी आधार पर वोट मांगते हैं कि देखो आपके साथ ये हो गया, आपके साथ ऐसा हो गया, आप ये करोगे तो ये हो जाएगा।
बिल्कुल। हम्म
इसलिए अभी तो इस बात की कल्पना करना बेकार है कि जातिगत आधार पर वोटों का कास्टिंग नहीं हो और केवल उम्मीदवार की सक्षमता के आधार पर उसका वोटिंग कास्ट हो।
जी, तो जो गुटबाजी और आंतरिक क्लेश है कांग्रेस पार्टी का, जिसने विधानसभा चुनाव में इसमें भी और इससे पिछले में भी कांग्रेस पार्टी को भरतपुर में कमजोर करने का काम किया। कांग्रेस पार्टी की सरकार में जो मंत्री रहे वो दूसरे दलों से आए। भीमराज जाखड़ जी, कैसे मुकाबला करेंगे आप?
मीना जी, मैं राकेश वशिष्ठ जी की एक बात का बहुत बढ़िया समर्थन करता हूं और एक मैं व्यक्तिगत व्यू भी आपको शेयर करना चाहूंगा कि डिबेट हो एक बार एक नेताओं के एजुकेशन पे भी होनी चाहिए, चाहे वो कांग्रेस का हो, बीजेपी का हो, बसपा हो, कोई सी भी पार्टी से आए, क्योंकि नेताओं की क्वालिफिकेशन बढ़ेगी तो, क्योंकि आज देखने को मिलता है कोई सी पार्टी में जाइए, उदाहरण खूब सारे आते हैं कि मंत्री जी तो अपने दस पढ़े हुए हैं और मेडिकल के फैसले ले रहे हैं। ये हिंदुस्तान में ऐसा होता है। तो मैं तो ये चाहूंगा कि एजुकेशन के मामले में भी डिबेट हो। राकेश जी ने बहुत अच्छी बात कही है, मैं इसका अच्छी है। और मैं ये कहना चाहता हूँ मैडम, हो पीछे थी कांग्रेस के अंदर कोई गुटबाजी थी, वो सोल्व हो गई है। और मैं आपको आज दावा करता हूँ कि कांग्रेस एक साथ एकजुट होकर चुनाव लड़ने जा रही है। और भाजपा मित्र जिस तरह दावे कर रहे थे, ये तो राजस्थान के अंदर पच्चीस की पच्चीस का भी कर रहे थे, मीडिया तीन दिन से कह रहा है, मीडिया हमारी खबरें तो खैर कम दिखाता है, पर तीन दिन से कह रहा है कि इनकी पांच सीटें तो कम हो रही है। मैं आपको कह रहा हूँ कि इनकी सीटें पांच कम नहीं और इनकी दस से ऊपर सीटें कम हो रही है और कांग्रेस मजबूत स्थिति में। और भरतपुर का जहां तक सवाल है, हमने युवा महिला नेता को टिकट दिया है और वो जो भरतपुर लोकसभा से है, भारी नहीं है, कठुमर भरतपुर लोकसभा में आता है, वहां से चुनाव लड़ रही है, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसलिए मैं कहना चाहता हूं कि इनकी गलतफहमी है वो भी दूर होगी और किसान मजदूर कांग्रेस के पक्ष में और वोट देंगे। और कांग्रेस पार्टी, मैं तो आपको ये कह रहा हूँ, ऑल ओवर इंडिया सत्ता के अंदर आ रही है और बीजेपी की तानाशाही और हिटलर शाही खत्म हो रही है। जी मैडम,
जी, हिटलर शाही, तानाशाही, ये सब तो खत्म होगी, कब होगी, किसकी है, किसने देखी है, ये सब अलग मुद्दे हैं। मुद्दे ये हैं भरतपुर लोकसभा सीट पर आपका कैंडिडेट और बीजेपी का कैंडिडेट।
भरतपुर की बात
शैलेश कौशिक जी, कैंडिडेट जो बीजेपी का है उनके लिए बहुत कुछ अच्छा हमने सुना अलग अलग लोगों से, अलग अलग संदर्भों में, अलग अलग कार्यक्रमों में। राकेश जी ने भी कई बार कहा, गुलाब बत्रा जी ने भी कई बार कहा। लेकिन जब आप युवाओं की बात करते हैं तब रामस्वरूप कोहली को कैसे आप जस्टिफाई करते हैं? हालांकि उस उम्र के बहुत सारे कैंडिडेट हैं, लेकिन भरतपुर में आपको लगता है कि कहीं जनमानस में आपके कांग्रेस के कैंडिडेट सामने जो है, आपके यहाँ ये मुद्दा भी कहीं कोई मैटर दो चार पांच परसेंट वोटिंग को इधर उधर कर सकता है, हालांकि बहुत ज्यादा होता है ये परसेंटेज।
देखिए, भरतपुर में ऐसा कोई मुद्दा नहीं है। निश्चित रूप से राजनीति में अगर युवाओं को आगे किया है तो भारतीय जनता पार्टी है। और रामस्वरूप कोहली जैसा एक सरल स्वभाव का व्यक्ति, राकेश जी जानते हैं, बत्रा जी जानते हैं, वो इतना एक सरल सौम्य प्रवृत्ति के व्यक्ति हैं कि वो सबके साथ हिलमिल कर रहते हैं। आज वो युवाओं में युवा हैं और उनकी उम्र कोई बहुत ज्यादा नहीं है, लगभग पचपन साल की उम्र है। और वो निश्चित रूप से एक बात देखिए कि जब से उनका टिकट कट, उनको दो हज़ार जब चार से नौ तक वो रहे थे धौलपुर बयाना लोकसभा क्षेत्र से, उसके बाद टिकट कटने के बावजूद भी लगातार पार्टी में काम कर रहे थे। आज आप देखिए रंजीता कोहली जी को देखिए, उनका टिकट कट गया, लेकिन वो जिस दिन नॉमिनेशन भरा था रामस्वरूप कोहली जी ने, लक्ष्मण मंदिर पर जो सभा हुई थी उसमें वो मौजूद थी, नॉमिनेशन में थी। तो ये भारतीय जनता पार्टी में ऐसा कुछ नहीं रहता। जैसे कहते हैं ना, अभी हमारे कांग्रेस के प्रवक्ता कह रहे थे कि गुटबाजी और ये गुटबाजी, तो आपकी स्थिति देखिए कि आपके जो प्रत्याशी टिकट लौटा कहते हैं जबरदस्ती लड़ना पड़ रहा है मजबूरी में, चाहे वो झुंझुनू हो चाहे वो जयपुर हो। तो हमारे यहाँ तो रामस्वरूप कोहली जैसा व्यक्तित्व को पूरे पूरे ऑल ओवर
तो यहाँ तो अरे सीपी जोशी खुद ही कह रहे हैं, जब पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष है वो भी लौटा रहे हैं आपकी, आपके मना कर रहे हैं। आपकी गुटबाजी क्या दुनिया को पता नहीं है? वसुंधरा जी क्या कर रही है पता नहीं है?
सीपी जो सीपी जोशी कहाँ सीपी जोशी कहाँ लौटा रहे हैं?
आख्या जी क्या कह रहे थे आपको पता है?
सीपी जोशी कितने दिन से प्रचार कर रहे हैं? आप लोग थोड़ा प्रैक्टिकल तो रात करो।
आप देखिए, आप प्रैक्टिकली कह रहा हूँ, मैं प्रैक्टिकली कह रहा हूँ, सीपी जोशी खुद की कह रहा हूँ।
आप देखो ना कहाँ रहते हो, प्रैक्टिकल कहाँ रहते हैं। सीपी जोशी कितने दिन कितने दिन से प्रचार कर रहे हैं सीपी जोशी चुनाव में? आप इस बात को देखिए, आप अपने आप अपने सीपी जोशी को आप अपने सीपी जोशी को देखिए, जिनको जबरदस्ती टिकट दिया गया है, वो भी मना कर रहे हैं टिकट चुनाव लड़ने की, है ना?
अरे तो सीपी जोशी खुद का प्रचार कर रहे होंगे, पर दूसरे टिकट का कह रहे हैं। नहीं नहीं, कोई जबरदस्ती नहीं है, कांग्रेस के कार्यकर्ता है, कांग्रेस के कार्यकर्ता को टिकट दी है, चिंता मत कीजिए आप।
आप नहीं, कांग्रेस के कार्यकर्ता है, उनको मना कर रहे हैं कांग्रेस के कार्यकर्ता नहीं है, लेकिन जबरदस्ती टिकट दिया गया है।
इत, इत, अरे इतनी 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 बौखलाहट मत कीजिए, धरातल की बात कीजिए।
तो
और मैं आपको कह रहा हूँ, मैं आपको सही बता रहा हूँ,
भैया बोल तो आप बीच में थे, मैं आप बोल रहे थे, मैं तो बोला भी नहीं था। आप बोल रहे थे सुनते, जैसे और सब लोग
भीमराज जी, भीमराज
मैंने आपको सही बात
भी
जी दो दिन पहले भी बात
की है।
जितना
हुई कि भीमराज जी दो दिन पहले भी बात हुई थी, बीच में नहीं बोलना है, बीच में नहीं बोलना है।
मैं बिल्कुल चुप था, मैं बिल्कुल चुप था, आपको सुन रहा था आपने जो कहा था।
शैलेश जी को अपनी बात पूरी करने दीजिए।
तो रामस्वरूप कोहली जैसा व्यक्तित्व जो जो रामस्वरूप कोहली जैसा व्यक्तित्व जो इतना सौम्य सरल स्वभाव के हैं, हर व्यक्ति, हर समाज, हर सबके साथ लगातार एक संगठन के कार्यकर्ता के रूप में काम किए हैं, उनके लिए कहीं कोई ऐसी आपत्ति नहीं है।
शैलेश जी बोलिए।
और जहां तक महिला की बात है तो एक बात और मैं ध्यान दिलाना चाहूंगा, राजस्थान में कांग्रेस ने तीन को दिए और हमने पांच महिलाओं को टिकट दिए। युवाओं की देखिएगा तो आप युवाओं को हमने कितने टिकट दिए। हम इनकी तरह नहीं है कि लगातार पैतृक पीढ़ी दर पीढ़ी टिकट देते आते थे, कार्यकर्ता नया आता है इसको आता है इसको देते हैं। तो ये युवा महिला वाला सब जगह सब स्थितियां नहीं होती, लेकिन रामस्वरूप जैसा कोहली जैसा व्यक्तित्व जो इतना सरल व्यक्तित्व है, भरतपुर के हर जनमानस को, हर व्यक्ति, हर कार्यकर्ता, हर संगठन का आदमी, हर व्यापारी उनको जानता है और निश्चित रूप से हम कह सकते हैं कि एक बहुत बड़ी जीत यहाँ से जीतेंगे रामस्वरूप कोहली।
जी जी गुलाब बत्रा जी, दोनों कैंडिडेट को जब देखते हैं, जनमानस जनता जब वोट देने जाएगी उससे पहले भी प्रचार प्रसार भी देख रही है, चौक चौराहों पर बातें भी होती है, पान की दुकान से लेकर बाजार में भी चर्चाएं होती हैं कि दोनों कैंडिडेट में जो है लोग तुलना करते हैं। तो भरतपुर के कैंडिडेट में जब आप बीजेपी के कैंडिडेट को देखते हैं तो जितनी विशेषताएं यहाँ पर शैलेश कौशिक जी ने बताई हैं, डिलीवरी किसी भी लोकसभा क्षेत्र के सांसद के लिए सबसे महत्वपूर्ण होता है कि वो अपने क्षेत्र को क्या देता है। बहुत सारे लोगों की, राजनेताओं की हम सुनते हैं कि अमुक सांसद ने अपने लोकसभा क्षेत्र में इतने काम किए। दो दिन पहले जब हम सीपी जोशी पर चर्चा कर रहे थे कि उन्होंने भीलवाड़ा में उनको टिकट मिला, कि आज भी भीलवाड़ा के लोग याद करते हैं कि जब वो भीलवाड़ा के सांसद थे तो उन्होंने क्या कुछ किया था। यहाँ पर सवाल ये कि डिलीवरी में जो कैंडिडेट हैं वो कितने सक्षम है बीजेपी के, क्योंकि ये लगभग सबको स्पष्टता दिख रही है कि वहां पर बीजेपी भारी है। चुनाव कौन कितना भारी बना सकता है, हो सकता है कल कांग्रेस इस चुनाव को बहुत भारी बना दे, लेकिन जैसा कि राकेश जी ने कहा या सभी लोगों को, बहुत सारे लोगों की बात होती है कि भाई जहां खुद मुख्यमंत्री का गढ़ है वहां पर उनके लिए चुनौती भी है तो उन्हें ताकत भी लगानी है। तो सवाल है गुलाब बत्रा जी की डिलीवरी में कैसा आप बीजेपी के कैंडिडेट को पाते हैं कि अगर वो बनते हैं तो किस तरह डिलीवर करेंगे, और कांग्रेस के कैंडिडेट की डिलीवरी अब तक के कामकाज, हालांकि अनुभव के लिहाज से बहुत अलग है उनका और दोनों का।
देखिए, अभी भाई राकेश ने याद दिला दिया महाराजा भरतपुर का। मैं उन्नीस सौ अड़सठ उनहत्तर में जब समाचार भारती का कॉरेस्पॉन्डेंट था, उन्नीस सौ सड़सठ के चुनाव में ब्रजेंद्र सिंह जी ने भारतीय लोकदल के प्रत्याशी के रूप में बाबू राज बहादुर को पराजित किया और उसके बाद इकहत्तर के चुनाव में वो राज बहादुर जी चुनाव लड़ने आ गए थे। तो मैंने उनसे एक सवाल पूछा था प्रेस कॉन्फ्रेंस में, उन्होंने बहुत आलोचना की, उन्होंने कुछ नहीं किया भरतपुर जिले के लिए ऐसा सारा। तो मेरे मुंह से निकल गया, चूंकि मैं युवा था, एक सवाल पूछा आप तो भरतपुर के भरत से बाहर चले गए, नेपाल में राजदूत चले गए, तो आप किस मुंह से वोट मांगने आए? मैंने सवाल किया तो एक तो बार तमतम आ गए। जब उनको मालूम पड़ा कि मैं समाचार भारती का कॉरेस्पॉन्डेंट हूँ तो थोड़ा संयत हुए। फिर धीरे धीरे उन्होंने जवाब दिया कि मैं तो कांग्रेस का कार्यकर्ता हूँ, मुझे जो, जो सेवा देने सेवा का मौका दिया का मैंने पालन किया सारा। तो मेरा कहने का मुद्दा यह है कि भरतपुर से चुनाव जीतने में बाबू राजबहादुर पहला चुनाव हारे थे उन्नीस सौ बावन का। उसके बाद उनको चूंकि रामकरण जोशी दौसा संसदीय क्षेत्र से चुनाव जीते थे, विधानसभा का चुनाव भी जीते थे, तो उन्होंने विधानसभा में रहना मंजूर किया और लोकसभा का स्थान खाली छोड़ा। उसमें बाबू राजबहादुर को उपचुनाव लड़ाया गया और उसके बाद वो केंद्रीय मंत्रिमंडल में रहे। जगन्नाथ पहाड़िया भी केंद्रीय मंत्री में रहे, मंत्रिमंडल में रहे, नटवर सिंह जी मंत्रिमंडल में रहे और राजेश पायलट भी रहे। उसके बाद यहाँ बिल्कुल खुला खेल रहा, सांसद जरूर जीते, लेकिन भरतपुर के लिए कोई विशेष योजना या विकास के काम हुए। ठीक है, भरतपुर अलवर, भरतपुर दिल्ली और बॉम्बे के रेल मार्ग पर अवस्थित है और पर्यटन की दृष्टि से गोल्डन ट्रायंगल जो कहलाता है, दिल्ली, आगरा और जयपुर, उसके बीच में अवस्थित है। लेकिन इसका जो समुचित लाभ होना चाहिए, ठीक है कि घना घना बर्ड सेंचुरी एक विश्वविख्यात है, इसलिए पर्यटन, लेकिन यहाँ के महाराजा विश्वेंद्र सिंह पर्यटन मंत्री रहे, लेकिन भरतपुर को पर्यटन की दृष्टि से एक जो एक मैप पर लाने की बात थी वो आज तक पिछड़ा बन रहा है। अभी एक मुद्दा आएगा ई आर सी पी का। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने केंद्र सरकार के असहयोग के बावजूद और ई आर सी पी को पिछले विधानसभा में एक मुद्दा बनाया, लेकिन वो चल नहीं पाया। और इस बीच में मुख्यमंत्री भजन लाल ने ये ई आर सी पी की योजना को लेकर के, हालांकि उसका विशेष अभी खुलासा पूरी तरह नहीं हुआ है, हुआ है उसकी डी पी आर बन रही है और कोशिश तो ये थी कि चुनाव आचार संहिता लगने से पहले प्रधानमंत्री से इसका शिलान्यास सवाई माधोपुर जिले में करा लेते, लेकिन वो नहीं हो पाया। लेकिन एक कोशिश हुई है, तो एक मुद्दा जो पिछली विधानसभा चुनाव में हुआ था ई आर सी पी का, वो एक मुद्दा बनने वाला है। दूसरा, भरतपुर जहाँ की जहाँ वो है सरसों की तेल की मिल का सरसों जिला घोषित करने, सरसों स्टेट घोषित करने की मांग पिछली वसुंधरा सरकार में हुई थी कि भरतपुर जिले क्या है, भरतपुर राज्य को सरसों राज्य घोषित किया जाए, लेकिन वो आज तक पूरा नहीं हुआ। यहाँ का जो तेल था कभी वेस्ट बंगाल, बिहार, उड़ीसा, यू पी, इन सब में मांग थी, लेकिन वो धीरे धीरे समाप्त होता जा रहा है। तो जो यहाँ के रोजगार के साधन है, अभी राम मंदिर के लिए बंशी पहाड़पुर का पत्थर गया, लेकिन कुटीर उद्योग कोई डेवलप नहीं हो पाया। तो भरतपुर जहाँ की हालत है बद से बदतर हुई उसे। लेकिन ये जरूर है, भरतपुर की हालत ये है कि जब उठाता है तो सर आंखों उठा लेता है। नटवर सिंह को उठाया, राजेश पायलट को उठाया, और उसी भरतपुर ने और नटवर सिंह की या पंडित रामकृष्ण जैसे दिग्गज नेता की जमानत भी जब्त करा दी एक ही चुनाव में। वो जो उन्नीस सौ का चुनाव था दिव्य सिंह का, उस समय अड़तीस कैंडिडेट थे जो भरतपुर के इतिहास में सब सर्वाधिक कैंडिडेट थे, और अड़तीस प्रत्याशियों में वो करीब नब्बे हजार वोटों से जीती थी दिव्या सिंह, विश्वेंद्र सिंह जी की पत्नी। और उस समय पंडित रामकिशन और नटवर सिंह दोनों की जमानत जब्त हुई थी।
नटवर से ये राजेश पायलट भी यहाँ चुनाव हार चुके हैं, बाबू राजबहादुर भी चुनाव हार चुके हैं, महाराजा ब्रजेंद्र सिंह भी चुनाव हार चुके हैं। तो भरतपुर की जो फितरत है, राजनीतिक फितरत, गोविंद जी इस बात को समझते हुए कि राजनीतिक फितरत कब किसको ऊंचाइयों पर चढ़ाते और कब को गिराते। तो इस समय जब दोनों कैंडिडेट हैं, ये जो दोनों कैंडिडेट हैं, आज जो चुनाव है, चुनाव की रणनीति चुनाव प्रबंधन पर हो गई है। ये चुनाव एक ग्लैमर का एक माध्यम बन गया है। उस चुनाव प्रबंधन में निश्चित रूप से भाजपा आगे है, क्योंकि मनोवैज्ञानिक दृष्टि से प्रधानमंत्री मोदी ने अपने चेहरे पर और कमल के चुनाव चिन्ह को एक आगे करके एक नैरेटिव बना दिया है कि भारत भारतीय जनता पार्टी से चुनाव जीत गई है। तो इस माहौल में आगे कांग्रेस इसका क्या मुकाबला करती है और बसपा के प्रत्याशी जो जो क्या नाम है, वोट राजनीति, वोट समीकरण में, जातीय समीकरण में कितनी सह लगा पाते हैं, कितना वो करते हैं, उस पर हार जीत का मार्जिन होगा। क्योंकि पिछली बार तीन लाख अट्ठारह हजार से जीत हुई थी और बाबू राजबहादुर चुनाव दूसरा जीते थे, वो कुल अट्ठाईस सौ वोटों से जीते थे। तो मार्जिन अट्ठाईस सौ वोटों का और एक तीन तीन लाख अट्ठारह हजार वोटों का। और अब जैसे मुख्यमंत्री दावा करें कि हम, हम हर एक सीट पांच लाख के वोटों के अंदर से जीतेंगे, वो चुनौती कहाँ तक वहाँ के मतदाता इसका जवाब दे पाएंगे, ये तो अब चार दिन को पता लगेगा।
जी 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 ये तो ये तो मनोबल अपने पार्टी के कैडर कार्यकर्ताओं का बढ़ाने का भी एक तरीका होता है और कम से कम बीजेपी नैरेटिव बनाने में माहिर है और आज की तारीख में सफल भी है।
बाहर है।
लेकिन सवाल ये गोविंद चतुर्वेदी जी कि जो लोकसभा क्षेत्र इतने बड़े बड़े दिग्गजों को जिताकर भी भेजा और हरा कर भी भेजा, यानी लोकतांत्रिक रूप से जनता वहां की जागरूक है, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन आज की तारीख में चुनाव जो है वो जनप्रतिनिधियों और चेहरों से ज्यादा राजनीतिक दलों की ताकत पर आकर सिमट गया है। ये लोकतंत्र के लिए अच्छा है? गोविंद चतुर्वेदी जी।
नहीं, लोकतंत्र के लिए मीना जी अभी वो थोड़ी बहस दूसरी तरह की होगी, लेकिन लोकतंत्र के लिए अच्छा तो कुछ हो ही नहीं रहा। बहुत माफी चाहते हुए मैं देश के मतदाताओं से, राजनेताओं से, राजनीतिक दलों से वो कहना चाहता हूं कि लोकतंत्र के लिए तो अच्छा कुछ हो ही नहीं रहा। जो अच्छे की बात कर रहे थे लोकतंत्र के लिए, वो भी वैसे ही हो गए जिनकी वो आलोचना कर रहे थे। जिस चाल चरित्र और चेहरे की भारतीय जनता पार्टी आज के चालीस साल पहले बात करती थी, वो चाल चरित्र चेहरा आज बिल्कुल एक जैसा हो गया। शैलेश जी माफ करेंगे मुझे कहने के लिए, लेकिन सब एक जैसे हो गए, कोई फर्क नहीं है। हाँ, आज की तारीख में जो बत्रा जी ने कहा, जो राकेश जी ने कहा, खुद शैलेश जी भी कहेंगे उस बात को कि कुछ चीजों के बूते भारतीय जनता पार्टी आज चुनावी उसमें आगे नजर आती है, लेकिन अलग अलग जो अभी बात हो रही थी ये सही है जो जाखड़ जी भी कह रहे थे कम से कम दिखने में ये चुनाव दो हज़ार चौदह और दो हज़ार उन्नीस का जैसा नजर नहीं आ रहा। कुछ सीटें ऐसी नजर आती हैं जहां अच्छी टक्कर होगी और बहुत जोर जीतने वाले को आएगा। चर्चा में जो दो बातें मैं हमेशा आपसे कहता रहा हूं, पहले भी आपकी चैनल की बहस में, माध्यम की बहस में, जो मैंने अभी एक मिनट पहले कहा, मैं उसको कहता हूं परिवारवाद या बाहरी का ये इशू है ही नहीं अब, क्योंकि कोई भी उसमें रुका हुआ नहीं है। अभी परिवारवाद की बात करें, जयपुर में मंजू शर्मा को टिकट दिया, वो भजन लाल भंवरलाल जी की बेटी है, सब जानते हैं, और उनका पॉलिटिकल कंट्रीब्यूशन कितना है वो भी हम सब जानते हैं। सम्मान भंवरलाल जी का खूब है। इसी तरह महिमा विश्वराज सिंह, और भी कई नाम है राजस्थान में, लेकिन ये दो तो मैं ताजा नाम बता रहा हूं आपको, कोई योगदान ही नहीं है, लेकिन ठीक है। और इसी तरह से बाहरी अंदरी, ये बाहरी वाले की हम कितनी बात कर रहे हैं, आपको ध्यान होगा एक बहस में जालौर और सिरोही की जब कर रहे थे तो बूटा सिंह जी के योगदान को वहां के जर्नलिस्टों ने किस तरह याद किया कि क्या विकास तो बाहरी अंदर ही कुछ नहीं है।
हम्म, हम्म,
अब ये और ये इशू भी नहीं है, इशू बेसिक ये है कि हम किस तरीके से, जहां आपने मेरे से ये वाला सवाल पूछा कि हम लोकतंत्र की मजबूती के लिए कितनी कोशिश करते हैं, और लोकतंत्र की मजबूती के लिए कोशिश सबसे पहले, अभी जो बहस चल रही है इलेक्टोरल बॉन्ड वाली, अभी कल प्रधानमंत्री जी ने भी कह दिया कि भाई परिवारवाद से मेरा आशय वो नहीं है जो लोग समझते हैं, एक परिवार से कितने भी हो सकते हैं, क्योंकि उनको पता है कि अब जिस तरह से सीट देनी पड़ रही है, टिकट देने पड़ रहे हैं, जो समझौते करने पड़ रहे हैं, सब परिवारवादी दलों से समझौते हो रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी के सारे परिवारवादी लोगों को टिकट देने पड़ रहे हैं।
हम्म,
तो उन्होंने कहा मेरा ये आशय नहीं है, आशय शायद लोग गलत समझ रहे होंगे, ऐसा होगा उनका कहने का, लेकिन सारी चीजें परिवारवाद और ये सब कुछ नहीं है। लोकतंत्र के लिए तो इलेक्टोरल बॉन्ड की जो मैं बात कर रहा था कि वहां जाके हमको इस बहस को, मैंने पहले भी एक बार कहा, आज फिर कहता हूं कि उसको हमको लॉजिकल कंक्लूजन तक इस चुनाव के पहले, चुनाव के बाद ले जाने की, खासतौर पे मीडिया का रोल मैं बड़ा मानता हूं, वो कोशिश हमको करनी चाहिए कि अल्टीमेटली इन सब से हासिल क्या होगा और हम कैसे चुनाव को अच्छा बना पाएंगे।
हम्म।
संसाधन की आपने संजना जी की बात की, या किसी ने कहा था, जिक्र किया कि वो जाके लोगों में कह रही हैं कि भाई हमारे पास संसाधन कम है, तो अब संसाधन सबके पास बराबर हों, इक्वल फील्ड जिसकी हम बात करते हैं कि मैदान तो बराबर का हो ना दो कैंडिडेट के पास। ये कहने से कि मेरे मेंबर पार्लियामेंट ज्यादा हैं, भाई चुनाव तो दोनों ही पार्टियां पूरे पांच सौ तिरालीस सीटों पे लड़ेंगी ना, चाहे मिलकर लड़ें अलग अलग लड़ें, तो उनके पास उसी तरह के संसाधन होने चाहिए। तो जहां तक आपने लोकतंत्र की बात की, लोकतंत्र को लेके कोई बहुत अच्छा सीन अभी तो नजर नहीं आता, लेकिन यह है कि मतदाता की जागरूकता जिसकी हम बात कर रहे हैं कि उसने हराया भी जिताया भी। सतहत्तर में जनता पार्टी को बहुत जोश के साथ जिताया और उन्नीस सौ अस्सी में उसी जनता पार्टी को पूरे जोश के साथ हरा दिया, कांग्रेस को दोबारा जिता दिया। तो ये सब जनता के ऊपर ही रखना चाहिए हमको कि वो लोकतंत्र की असली रक्षक वही है, वही
जी, जनता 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 की जिम्मेदारी है कि वो लोग
दलों की और नेताओं के बूते पे रक्षा होती मुझे नजर नहीं आती आज तो।
जी जनता की जिम्मेदारी है कि वो लोकतंत्र को मजबूत करने में अपनी जवाबदेही तय करे। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया इस चर्चा में शामिल होने के लिए। News24 पर हमारी हर दिन कोशिश होती है कि हम जनता से जुड़े हुए मुद्दों को जनता के साथ साझा करें। bharatpur lok sabha seat पर इस वक्त जो तस्वीर है वो जिस तरह की नजर आ रही है, एक तरफ बीजेपी का कर्मठ कार्यकर्ता पार्टी के लिए ताकत लगा रहा है, वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस की एक महिला युवा नेता अपने राजनीतिक अस्तित्व की जंग लड़ रही है और कांग्रेस पार्टी की अंदरूनी जो कलह है और आपसी जो क्लेश है उसका कहीं ना कहीं खामियाजा अभी उनको देखने को मिल रहा है। अभी आने वाले दिनों में कांग्रेस पार्टी के विश्वेंद्र सिंह और तमाम जो लोग भरतपुर से जुड़े हुए हैं वो कितने साथ उनके खड़े होंगे, उससे पता चलेगा कि मुकाबला कितना कड़ा और रोमांचक होने वाला है। आप देखते रहिए लोकसभाओं की तस्वीर हमारे साथ news24 पर। अभी नमस्कार।